तो दोस्तों आज की इस video में बात करेंगे CCNA versus MCSA। देखो, एक तो नेटवर्किंग की प्रोफाइल होती है, एक होती है सर्वर की प्रोफाइल। और कई बार हम कंफ्यूज होते हैं कि हमें CCNA करना चाहिए या MCSA करना चाहिए। तो आज मैं इसका थोड़ा सा डिटेल में आपको बताऊंगा और सैलरी वाइज भी आपको इसमें थोड़ा सा मैं डिस्कस करूंगा कि एग्जैक्टली होता क्या और कौन सी प्रोफाइल आपके लिए बेस्ट हो सकती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, CCNA जो कि एक टोटली नेटवर्किंग की प्रोफाइल होती है और MCSA जो कि एक टोटल सर्वर बेस्ड प्रोफाइल होती है। अब देखो इनके वर्क के बारे में जानते हैं। तो जो CCNA के कैंडिडेट्स होते हैं, जो CCNA में जॉब करते हैं, वो क्या करते हैं कि नेटवर्क फंडामेंटल पे काम करते हैं कि कंपनी में IP एड्रेसिंग कैसे चलेगी, सबनेट मास्क कैसे होगा, या जितना भी नेटवर्क से रिलेटेड पार्ट होता है, स्विच कैसे कॉन्फ़िगर होगा, राउटर कैसे कॉन्फ़िगर होगा, फायरवॉल कैसे मैनेज करते हैं, तो जितना भी नेटवर्क स्ट्रक्चर होता है वो उस पर काम करते हैं CCNA profile के बंदे या नेटवर्किंग के बंदे। अब वहीं पे मैं बात करूं MCSA, जो कि माइक्रोसॉफ्ट का सर्टिफिकेशन होता है। अगर आप पेड सर्टिफिकेट करते हो तो मच बेटर, अगर आप लोकल से भी करते हो तो वहाँ से भी आपको जॉब मिल जाती है। तो बेसिकली होता क्या है, जो विंडोज सर्वर, ये मैं इनिशियल जॉब की बात कर रहा हूँ, तो जो विंडोज सर्वर पे काम करते हैं वो बेसिकली मैनेज करते हैं, जैसे अलग अलग सर्वर के वर्जन होते हैं, जैसे आप अपने पास विंडोज़ 10, विंडोज़ 7, विंडोज़ 8, ये सारे वर्जन्स होते हैं। ऐसे में विंडोज़ सर्वर 2007, 12, 16 या जो भी लेटेस्ट आने वाले होते हैं, तो वो उस पर सर्वर पे काम करते हैं। अब सर्वर पे क्या होता है कि वहाँ पे ग्रुप मैनेजमेंट होता है, मैनेजमेंट कंसोल होता है, आपका एडी सर्वर होता है जहाँ से हम यूजर्स को डोमेन में क्रिएट करते हैं। फॉर सपोज अगर आपने किसी सिस्टम में डोमेन ज्वाइन किया है और इसके बाद में यूजर को डोमेन से लॉगिन कराना है, तो उसका पहले आपको एडी पे नेम क्रिएट करना पड़ेगा, उसके बाद ही वो डोमेन से काम कर पाएगा। डोमेन जो विंडोज सर्वर होता है बेसिकली वो क्या करता है कि एक जो मेनली सर्वर मशीन होता है उससे क्लाइंट मशीन को मैनेज करते हैं। अभी जैसे विंडोज़ सर्वर वाला बंदा क्या है कि अगर कोई जैसे सपोज कंपनी में एक कोई बड़ा सा सर्वर है, उसके अंदर 300-400 मशीन रखी हुई हैं, तो वो एक सर्वर से 300-400 मशीन को मैनेज करेगा। अगर कोई सॉफ्टवेयर पुश करना है वो सर्वर के थ्रू पुश कर सकता है, या कोई आईपी एड्रेस पुश करनी है तो आईपी एड्रेस पुश कर सकता है, कोई स्क्रीन सेवर पुश करना है या डिप्लॉय करना है तो वो कर सकता है, कोई बैकग्राउंड इमेज डिप्लॉय करना है वो कर सकता है। तो कहने का मतलब मेरा यहाँ पे कि जो क्लाइंट मशीन होती है, जो यूजर्स के सिस्टम होते हैं या जो एंड यूजर पे सिस्टम होते हैं, वो उसमें यूजर्स के पास कोई भी राइट्स नहीं होते हैं कॉन्फ़िगर करने के लिए अपने सिस्टम पे, वो सारे कॉन्फ़िगर होते हैं विंडोज़ सर्वर से। तो ये कुछ वर्क स्ट्रक्चर होता है जो विंडोज़ सर्वर पे काम करते हैं। बेसिकली मेरे एंड से तो मुझे मज़ा आता है विंडोज़ सर्वर में काम करने पे, क्योंकि कहीं ना कहीं नेटवर्क की प्रोफाइल में आपका जो माइंड है उसके लिए कुछ थोड़ा सा शार्पनेस ज़्यादा चाहिए आपको नेटवर्किंग प्रोफाइल के लिए, क्योंकि उसमें सबनेटिंग भी आपको देखनी पड़ती है, आईपी एड्रेसिंग देखनी पड़ती है, तो वो काफ़ी सारी चीज़ें आपको मैनेज करनी पड़ती है। और विंडोज़ सर्वर में भी कई सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन उसमें थोड़ा सी थोड़ी सी चीज़ें ना आपको क्लियर मिलती हैं, आपको थोड़ा सा अच्छे से समझ में आता है, उसकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी होती है। बाकी दोनों कोर्स भी आप कर सकते हो, CCNA भी कर सकते हो, MCSA भी कर सकते हो। जब आगे फ्यूचर में आप किसी प्रोफाइल पे जाते हो तो वहाँ पे इन दोनों का आपको कॉम्बिनेशन मिलता हो सकता है आपको दोनों चीज़ें भी मैनेज करनी पड़े। और सैलरी स्ट्रक्चर की बात करें तो ऑलमोस्ट दोनों में सेम ही सैलरी होती है। उधर जैसे आपकी प्रोफाइल बढ़ती रहती है, CCNA में आपकी सैलरी बढ़ती रहती है, इधर MCSA में जैसे ही आपकी प्रोफाइल बढ़ती रहती है आपकी उसी के अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलती रहती है। तो बस आज की video में इतना ही मेरे दोस्त। बाकी अगर आप चाहो तो हार्डवेयर नेटवर्किंग के लिए नीचे मेरा लिंक चेक कर सकते हो, मेरा रिज्यूमे भी वहाँ पे मिल जाएगा, आप उस पर चेकआउट कर सकते हो। तो बस आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here.